नमस्कारम सद्कुरू, सती की मृत्ती होने पर भगवान शिव बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे। शिव जी तो एक भगवान है, वो कैसे मूँ में फसकर दुखी हो सकते हैं? आपके अनुसारोंने क्या करना चाहिए था? एक दुर्भागे पूर्ण घटना में, उनकी पत्नी जिन्दा जल कर मर जाती है. वो व्यक्ती जो आपको बहुत प्रीय है, जब आप देखते हैं कि वो जल कर मर गई हैं, और आग आपको प्यार से नहीं जलाती, तो जब आपकी प्रीय पत्नी को जिन्दा जला दिया जाता है, तो आपके अनुसारोंने क्या करना चाहिए? और अगर वो बहुत ज़्यादा दुखी नहीं होते, तो मैं उन्हें बिलकुल भी भगवान नहीं मानता. वो निर्जीव चीजों की प्रकृती है. जब पेड़ों को दुख होता है, तो वो भी अपने ही तरीके से खून बहाते हैं. जानवर भी दुखी होते हैं. आपको लगता है कि श्रिव उनसे कम है? नहीं, उनका दुख बहुत तीवर है. लेकिन वो इसमें फासे हुए नहीं है. हाँ, उन्होंने कुछ समय के लिए दुख का, बहुत ही तीवर दुख का अनुभव किया. और इसलिए, हम उनकी कद्र करते हैं, क्योंकि वो अमानवी नहीं है. अगर आप मुझसे पूछें, तो वो एक महामानव है. इसलिए उनके अंदर हर चीज ज्यादा है. अगर नहीं है.